नमस्ते, मैं चंद्रशेखर, आप सभी को मैं अपने चैनल Diligent Academy में स्वागत करता हूं। कल हम लोग percentage स्टार्ट किए थे, आज हम लोग का percentage का दूसरा क्लास है। कल हम लोग छह क्वेश्चन किए थे, आज उससे आगे करेंगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया हुआ है। एक व्यक्ति की आय जो है अठारह सौ रुपया बढ़ जाती है और उसका आयकर दर अठारह प्रतिशत से घटकर पंद्रह प्रतिशत हो जाती है। यदि दोनों स्थिति में दिए जाने वाला आयकर बराबर है तो उसकी प्रारंभिक आय ज्ञात करें। हमें दिया हुआ है कि एक व्यक्ति की जो आय है अठारह प्रतिशत बढ़ जाती है और उसका आयकर का दर जो है अठारह प्रतिशत से घट के पंद्रह प्रतिशत हो जाती है, तो उसकी प्रारंभिक आय ज्ञात करें। देखिए इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम टैक्स जो होता है इनकम इनकम गुने हमारा टैक्स का जो है टैक्स का रेट percentage. इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम टैक्स होता है इनकम गुने हमारा जो टैक्स का रेट percentage है वो होता है इनकम टैक्स। अब हमारा जो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो दोनों स्थिति में दिए जाने वाला इनकम टैक्स है वो हमारा फिक्स है। इनकम टैक्स क्या है, फिक्स है। तो जो हमारा रेट percentage, रेट percentage का जो रेशियो होगा, रेट percentage का रेशियो होगा उसके अपोजिट रेशियो हमारा क्या होगा, इनकम का। हमारा जो रेट का रेशियो दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, अठारह परसेंट से घट के क्या हो रहा है, पंद्रह परसेंट हो रहा है। यहाँ हम इसका रेशियो लेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स बाई फाइव, यानी हमारा जो रेट परसेंट का रेशियो आ रहा है सिक्स बटा फाइव आ रहा है। हमारा इनकम टैक्स फिक्स है तो इनकम क्या होगा, इनकम जो होगा रेट percentage का रेशियो का अपोजिट होगा, यानी इनकम का रेशियो हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। हमारा पहले इनकम जो था वो फाइव था, अब कितना हो गया, सिक्स हो गया। यानी यहाँ हमारा इनकम कितना बढ़ रहा है, एक यूनिट बढ़ रहा है। हमें एक यूनिट का क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, अठारह सौ रुपया दिया हुआ है। यानी हमारा जो एक यूनिट है, यहां से हमारा एक यूनिट किस, किसके बराबर दिया हुआ क्वेश्चन में, अठारह सौ रुपया। एक यूनिट जो दिया हुआ है अठारह सौ रुपया दिया हुआ है क्वेश्चन में, और हमारा जो प्रारंभिक आय है वो कितना है, पांच यूनिट है। यानी पांच यूनिट किसके बराबर होगा, पांच यूनिट जो होगा वो हमारा अठारह पच्चीस नब्बे पे डबल जीरो, यानी नौ हजार रुपया। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ था। क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक व्यक्ति की आय अठारह सौ रुपया बढ़ जाती है और उसका आयकर का दर अठारह प्रतिशत से पंद्रह प्रतिशत घट जाती है। यदि दोनों स्थिति में दिए जाने वाला आयकर बराबर है तो उसकी प्रारंभिक आय ज्ञात करें। हमारा इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम टैक्स जो होता है इनकम गुने इनकम गुने जो हमारा रेट percentage है। इनकम टैक्स क्या होता है? इनकम गुने रेट percentage, जो हमारा आयकर का दर है। अब हमें जो दिया हुआ था क्वेश्चन में दिया हुआ था कि दोनों स्थिति में जब उसका 18 परसेंट रेट था और 15 परसेंट रेट था, तो दोनों स्थिति में दिए जाने वाला हमारा टैक्स है वो फिक्स है, बराबर है, यानी टैक्स फिक्स है, इनकम टैक्स जो हमारा फिक्स है, तो जो हमारा रेट का रेशियो होगा उसी के अपोजिट अपोजिट रेशियो जो होगा हमारा इनकम का होगा। क्योंकि जब हमारा इनकम इनकम टैक्स फिक्स है, यानी छः पचे तीस, यानी जब हमारा पाँच इनकम था, percentage हम मान लिए छः यूनिट था, तो हम जब जो ले रहे हैं और जब हमारा इनकम छः यूनिट है और रेट percentage जो हमारा पाँच यूनिट है, तो हम दोनों सॉल्व करेंगे तो दोनों स्थिति में हमारा बराबर आएगा। तो जो हमारा इनकम टैक्स था वो फिक्स था, तो जो हमारा रेट का रेट का रेशियो होगा वो हमारा उसके अपोजिट हमारा क्या होगा, इनकम का रेशियो होगा। यहाँ हमारा इनकम का रेशियो क्या हुआ, इनकम का रेशियो हुआ फाइव बाई सिक्स, यानी हमारा इनकम कितना बढ़ रहा है, एक यूनिट। हमें क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, एक यूनिट का वैल्यू अठारह सौ रुपया बढ़ रहा है, यानी एक यूनिट की वैल्यू जो हुई अठारह सौ हुई। तो हमारा प्रारंभिक आय निकालना था, प्रारंभिक आय कितना है, पांच यूनिट है, पांच यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नौ हजार रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है, एक व्यक्ति की आय दो हजार रुपया बढ़ जाती है और आयकर की दर चौदह प्रतिशत से बारह प्रतिशत हो जाती है, लेकिन दोनों स्थिति में दिए जाने वाला आयकर बराबर है, तो व्यक्ति की वर्तमान आय ज्ञात करिए। यही क्वेश्चन सेम क्वेश्चन हमने पिछला भी देखा था, इसमें भी वही चीज दिया हुआ है। इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें हमसे पूछ रहा है वर्तमान आय, और पिछले क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा था, उसकी प्रारंभिक आय। देखिए हमें इसमें क्या दिया हुआ है कि एक व्यक्ति की जो आय है वो दो हजार रुपया बढ़ जाती है और उसका आयकर जो है वो चौदह प्रतिशत से घट के हमारा बारह प्रतिशत हो जाता है, लेकिन दोनों स्थिति में दिए जाने वाला आयकर क्या है, हमारा फिक्स है। जो हमारा इनकम टैक्स होता है, इनकम इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम का इनकम गुने रेट percentage, रेट percentage. अब यहाँ हमें क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में कि दोनों स्थिति में जब चौदह प्रतिशत रेट percentage था और बारह प्रतिशत रेट percentage था, तो दोनों स्थिति में दिए जाने वाला हमारा जो टैक्स है वो क्या है, फिक्स है। दोनों दोनों स्थिति में दिए जाने वाला जो हमारा टैक्स है वो क्या है, बराबर है। तो जो हमारा इनकम टैक्स है वो तो फिक्स है, यानी जो हमारा रेट का percentage, रेट परसेंट का जो हमारा रेशियो होगा उसके अपोजिट रेशियो क्या होगा, हमारा इनकम का रेशियो होगा। अब हमें रेट का जो रेशियो दिया हुआ है, पहले कितना था, चौदह परसेंट था, बाद में जब घट गया तो कितना हुआ, बारह परसेंट। यहाँ हमारा रेशियो कितना आया, इसे हम दो से काटेंगे, सात बार में जाएगा, ये छः बार में। हमारा जो रेशियो यहाँ आया सेवन बाई सिक्स का, यानी रेट का जो हमारा रेशियो आया सेवन बाई सिक्स का, तो इनकम का रेशियो कितना होगा, इनकम का रेशियो होगा, पहले इनकम सिक्स होगा, बाद में कितना हो गया सेवन। इनकम का रेशियो कितना हुआ सिक्स बाई सेवन, यानी पहले जो हमारा इनकम था सिक्स था, अब कितना हो गया सेवन। यहाँ इनकम कितना बढ़ रहा है, वन बढ़ रहा है। यहाँ कितना बढ़ रहा है हमारा, वन यूनिट बढ़ रहा है, वन यूनिट बढ़ रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है कि दो हज़ार रुपया बढ़ रहा है, यानी जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वन यूनिट का जो हमारा वैल्यू है वो कितना है, दो हज़ार रुपया है, दो हज़ार रुपया है। तो हमसे क्या पूछ रहा है कि उसकी वर्तमान आय, यानी जो अभी हमारे बढ़ के जो आय आई है वो हमें वर्तमान आय निकालना है। उसकी प्रारंभिक आय कितनी थी, सिक्स यूनिट थी, अब उसकी वर्तमान आय कितनी हो गई, सेवन यूनिट। यानी यहाँ से हमारा सेवन यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगा, दो हज़ार में हम सात से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, चौदह हज़ार, चौदह हज़ार रुपया। इसका वर्तमान आय कितना हो गया, चौदह हज़ार रुपया। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ था कि एक व्यक्ति की आय दो हज़ार रुपया बढ़ जाती है और आयकर की दर चौदह प्रतिशत से बारह प्रतिशत हो जाती है, लेकिन दोनों स्थिति में दिए जाने वाला आयकर बराबर है, तो व्यक्ति की वर्तमान आय ज्ञात करें। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो हम इनकम टैक्स दे रहे हैं, जब हमारा रेट percentage चौदह परसेंट था और बारह परसेंट था, तो जब दोनों स्थिति में हम जो इनकम टैक्स दे रहे हैं वो क्या है हमारा बराबर है, यानी जो हमारा इनकम टैक्स क्या है, फिक्स है। तो इनकम टैक्स जब हमारा फिक्स है तो जो हमारा रेट का रेशियो होगा, रेट का रेशियो होगा उसके अपोजिट रेशियो हमारा किसका होगा, इनकम का होगा। अब हमारा जो रेट का रेशियो कितना आएगा, रेट पहले था चौदह परसेंट, फिर घट के कितना हो गया बारह परसेंट, तो इसका रेशियो कितना हो गया सेवन is to to. तो हमारा इनकम का रेशियो कितना हो जाएगा सिक्स इज टू सेवन, यानी पहले हमारा इनकम जो था छः रुपये छः यूनिट था, तो बढ़ के कितना हो गया सात यूनिट, यानी कितने यूनिट की वृद्धि हुई, एक यूनिट की। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दो हज़ार रुपये की वृद्धि हो रही है, यानी एक यूनिट की जो वैल्यू है वो दो हज़ार रुपया है। तो हमारा जो क्वेश्चन में निकालना था कि वर्तमान आय ज्ञात करें, वर्तमान आय इसकी कितनी है सात यूनिट, सात यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी चौदह हजार रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया हुआ है कि एक व्यक्ति की आय ती, तीन हजार रुपया कम हो जाती है और आयकर की दर पंद्रह प्रतिशत से बढ़कर अठारह प्रतिशत हो जाती है, लेकिन दोनों स्थिति में भुगतान किए गए कर बराबर है, तो उसकी शुरुआती आय ज्ञात करें। हमें पिछले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था, इससे पिछले क्वेश्चन में दिया हुआ था कि उसकी आय हमारी बढ़ रही थी और उसका जो हमारा आयकर की दर यानी इनकम टैक्स का जो रेट percentage था वो हमारा घट रहा था। यहाँ इनकम का रेट percentage है वो बढ़ रहा है। और इस क्वेश्चन में भी हमें दिया हुआ है कि दोनों स्थिति में भुगतान किया गया कर जो हमारा है बराबर है, यानी इनकम टैक्स क्या है हमारा फिक्स है, तो उसकी शुरुआती आय ज्ञात करें, यानी उसकी प्रारंभिक जो हमारी इनकम थी वो क्या थी। इनकम टैक्स क्या होता है, income tax, income, income tax, income tax बराबर होता है इनकम, इनकम गुने रेट percentage, इनकम गुने रेट percentage. हमारा यहाँ जो है इनकम टैक्स है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इनकम टैक्स क्या है, फिक्स है। इनकम टैक्स जो है हमारा फिक्स है, तो जो हमारा रेट percentage का रेशियो होगा, रेट percentage का रेशियो होगा, उसका अपोजिट रेशियो हमारा क्या होगा, इनकम का रेशियो होगा। क्योंकि हमारा इनकम टैक्स यहाँ फिक्स है, इनकम टैक्स फिक्स है, तो जो हमारा रेट percentage का रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो हमारा इनकम का होगा। अब क्या हो रहा है, हमारा इनकम टैक्स है, इनकम टैक्स हो रहा है पंद्रह प्रतिशत से बढ़कर कितना हो जा रहा है, अठारह प्रतिशत। यानी यहाँ हमारा रेशियो क्या आएगा, यहाँ रेशियो आएगा फाइव is to six. यानी जो हमारा इनकम का, इनकम का, इनकम टैक्स का जो रेट percentage था पहले पाँच था, अब कितना हो गया, छः हो गया। तो हमारा जो इनकम है, इनकम कितना होगा, यानी इनकम इसके अपोजिट होगा, इनकम कितना हो जाएगा सिक्स is to five. यानी पहले हमारा इनकम जो था वो छः यूनिट था, अब घट के कितना हो गया, पाँच यूनिट। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दे रहा है, क्वेश्चन में दे रहा है कि इसका जो हमारा आय है तीन हजार रुपये कम हो रहा है, और यहाँ जो हमारा आय कितना कम हो रहा है, एक यूनिट कम हो रहा है। यानी यहाँ से हमें पता चला एक यूनिट की वैल्यू, एक यूनिट की वैल्यू कितना है, तीन हजार रुपया, तीन हजार रुपया है। तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है उसकी शुरुआती आय ज्ञात करें। इसकी प्रारंभ में आय कितनी थी, इसकी प्रारंभ में इनकम था छः यूनिट, और जब घट गया तो कितना यूनिट हो गया, पाँच यूनिट, यानी एक की कमी आई। हमें क्वेश्चन में कितना दे रहा है, तीन हजार रुपया की कमी, यानी एक यूनिट बराबर तीन हजार रुपया। तो यहाँ से इसकी प्रारंभिक आय छः यूनिट है, तो छः यूनिट किसके बराबर हो जाएगी, हम तीन हजार में छः से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार। यानी उसकी शुरुआती आय कितनी थी, अठारह हजार रुपया। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा क्या दिया हुआ था कि एक व्यक्ति की आय तीन हजार रुपया कम हो जाती है और आयकर की दर पंद्रह प्रतिशत से बढ़कर अठारह प्रतिशत हो जाती है, लेकिन दोनों स्थिति में भुगतान किए गए कर बराबर है, तो उसकी शुरुआती आय ज्ञात करें। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक व्यक्ति की जो आय है वो तीन हजार रुपया कम हो जाती है और उसका जो रेट percentage है, इनकम टैक्स का जो रेट percentage है वो पंद्रह प्रतिशत से बढ़कर अठारह प्रतिशत हो जाता है, और दोनों स्थिति में जो हमारा टैक्स जा रहा है वो टैक्स क्या जा रहा है, बराबर जा रहा है। तो हमें निकालना था उस व्यक्ति की शुरुआती आय। इनकम टैक्स क्या होता है, इनकम टैक्स होता है इनकम गुने रेट percentage. हमारा इनकम टैक्स निकल के आता है। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि जो इनकम टैक्स है वो क्या है, हमारा फिक्स है।
हमारा इनकम टैक्स क्या है, फिक्स है। तो जो हमारा रेट का परसेंट, रेट percentage का जो हमारा रेशियो होगा, यहाँ हमारा इनकम टैक्स फिक्स है, जो रेट percentage का जो हमारा रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो हमारा क्या होगा, इनकम का होगा। हमारा रेट, रेट percentage का रेशियो कितना आया, फाइव इज टू सिक्स, तो हमारा इनकम का रेशियो कितना हो जाएगा, सिक्स इज टू फाइव। अब हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि तीन हजार रुपये की कमी हो रही है, लेकिन यहाँ कितने की कमी हो रही है, यहाँ पाँच से छः हो रहा है, छः से पाँच हो रहा है, यानी एक की कमी हो रही है, यानी एक किसके बराबर है, तीन हजार के बराबर, यानी एक यूनिट की जो वैल्यू है तीन हजार है। तो हमें उस व्यक्ति की शुरुआती आय निकालना था, यानी छः यूनिट की वैल्यू निकालना था। छः यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अठारह हजार रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर टेन दिया हुआ है, दो संख्याएं हैं, जब पहली संख्या में 125% बढ़ा दिया जाता है तो वह संख्या दूसरी संख्या से 300 कम हो जाती है, लेकिन यदि पहली संख्या को 150 से बढ़ा दिया जाता है तब वह संख्या दूसरी संख्या से 200 कम हो जाती है, तो उन संख्याओं का योग ज्ञात करें। हमें दिया हुआ है कि दो संख्या है, दो संख्या है, दो संख्या है, जब हम पहली संख्या में, पहली संख्या को, पहली संख्या को जब हम 125% से, 125% से बढ़ा रहे हैं तो जो हमारा संख्या निकल के आ रहा है, जब हम पहली संख्या को 125 से बढ़ा रहे हैं 125% से, तो जो हमारा संख्या निकल के आ रहा है वो संख्या दूसरी संख्या से कितनी कम है, वो संख्या हमारी दूसरी संख्या से जो है 300 कम है, 300 कम है। दूसरा चीज क्या दिया हुआ है, यदि हम पहली संख्या को 150 से, पहली संख्या को जब हम 150 से, 150 से बढ़ा रहे हैं तो वो दूसरी संख्या से कितनी कम है, दूसरी संख्या से जो है 200 कम है, 200 कम है। हमें क्वेश्चन में दो चीज दिया हुआ है कि अगर हम पहली संख्या को 125% से बढ़ा रहे हैं तो जो हमारा संख्या निकल के आ रहा है वो संख्या दूसरी संख्या से 300 कम है। और दूसरा चीज दिया हुआ है कि जब हम पहली संख्या को 150 से बढ़ा रहे हैं तो जो हमारा संख्या निकल के आ रहा है वो संख्या दूसरी संख्या से 200 कम है। हाँ, एक चीज, एक चीज तो फिक्स होगा, यानी यहां से यहां का जो डिफरेंस है, पहली संख्या से दूसरी संख्या के जो डिफरेंस है वो तो हमारा बराबर है। पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच की जो डिफरेंस है वो क्या है, बराबर है। यानी हम यहां ये चीज लिख सकते हैं कि हम अगर ये जो हमारा इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, अगर हम पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच के डिफरेंस जो होगा वो बराबर होगा, हम ये लिख सकते हैं पहली संख्या का 125%, पहली संख्या का 125%, पहली संख्या का 125% प्लस पहली संख्या का 125% प्लस 300 300 ये किसके बराबर होगा? पहली संख्या में जब हम 150 ऐड कर रहे हैं तो वो वो जो संख्या जो हमारी निकल के आ रही है वो दूसरी संख्या से कितनी कम है? 200। यानी ये हमारा बराबर होगा 150 प्लस 200। एक बार फिर से देखेंगे, मैं क्या बता रहा हूं कि दो संख्या है, दो संख्या हमें दिया हुआ है और बोला क्या जा रहा है क्वेश्चन में कि पहली संख्या को जब हम 125 प्रतिशत से बढ़ा रहे हैं तो वो जो संख्या जो हमारी निकल के आ रही है वो दूसरी संख्या से 300 कम है। जब हम दूसरा क्या दिया हुआ है कि जब हम पहली संख्या को 150 से बढ़ा रहे हैं, 150 से, तो जो हमारी संख्या निकल के आ रही है वो दूसरी संख्या से कितनी है? 200 की 200 कम है। तो जो हमारी पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का जो डिफरेंस होगा वो तो बराबर होगा। यानी जब हम पहली संख्या का 125 परसेंट ले रहे हैं, अब प्लस 300 ले रहे हैं, तो हमारी पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का डिफरेंस होगा। जब हम 150 ऐड कर रहे हैं, पहली संख्या में 150 ऐड कर रहे हैं, तो दूसरी संख्या से 200 कम है। यानी पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का डिफरेंस कितना है? 150 और 200, ये बराबर होगा किसके? पहली संख्या के 125 परसेंट प्लस 300 के बराबर होगा। यानी दोनों हमारा बीच, पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का डिफरेंस है, ये दोनों बराबर होगा। अब देखिए यहां से क्या होगा, पहली संख्या का, पहली संख्या का 125 परसेंट, पहली संख्या का 125 परसेंट किसके बराबर हो जाएगा? हम इस 300 को उस साइड ले जाएंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा? 50 हो जाएगा, क्योंकि 50 और 200 को ऐड, 150 और 200 को ऐड करेंगे कितना होगा? 350। इसमें से हम 300 को उस साइड ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा? 300 माइनस हो जाएगा, हमारा कितना बचेगा? 50। यानी पहली संख्या के 125 परसेंट जो है वो 50 है, तो पहली संख्या का 100 परसेंट कितना हो जाएगा? पहली संख्या का 100 परसेंट यानी पहली संख्या का 100 परसेंट कितना हो जाएगा? 125 परसेंट जो है 50 है, यानी 50 बट्टा 125 गुने 100। पहली संख्या का 125 परसेंट जो है 50 है, तो पहली संख्या का 100 परसेंट कितना हो जाएगा? पहली संख्या का जो 100 परसेंट हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा, हम इसे 25 से काटेंगे ये 4 बार में जाएगा, 25 से 5 बार में जाएगा, 5 से काटेंगे ये 10 बार में जाएगा। पहली संख्या हमारी क्या निकल के आ गई? 40 निकल के आ गई। पहली संख्या का वैल्यू क्या हो गया? 40। पहली संख्या का वैल्यू जो है हमारी 40 निकल के आ गई। पहली संख्या कितनी निकल के आ गई? 40। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो 150 और 200 यानी 350 है। तो हमारी दूसरी संख्या क्या हो जाएगी? दूसरी संख्या जो हो जाएगी 40 प्लस 350 बराबर हो जाएगी 390। दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी? 390। अब अब हमें क्वेश्चन में क्या पूछा पूछा जा रहा था? क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि पहली संख्या और दूसरी संख्या का योग ज्ञात करें, उन दोनों संख्याओं का योग ज्ञात करें। तो हमारा योग जो हो जाएगा, योग कितना हो जाएगा? पहली संख्या कितनी निकल के आई? 40। दूसरी संख्या हमारी कितनी निकल के आई? 390।
ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, जीरो नौ चार तेरह एक चार। हमारे, हमारा आंसर कितना निकल के आ गया, चार सौ तीस। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन में, क्वेश्चन में एक बार फिर से देखेंगे, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि दो संख्या है, जब पहली संख्या को 125% से बढ़ाया जाता है तो वह संख्या दूसरी संख्या से 300 कम हो जाती है, लेकिन यदि पहली संख्या को 150 से बढ़ा दिया जाता है तब वह संख्या दूसरी संख्या से 200 कम हो जाती है। तो उन दोनों संख्याओं का योग ज्ञात करें। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था दो संख्या है, अगर हम पहली संख्या को 125 से बढ़ाते हैं तो वो जो हमारी संख्या निकल के आ रही है वो संख्या दूसरी संख्या से 300 कम है। पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का जो डिफरेंस होगा वो हमारा क्या होगा, यही होगा, यानी पहली संख्या के 125% और इससे हमारा जो संख्या निकल के आ रही है कितना कम है, 300, यानी पहली संख्या के 125% प्लस 300, पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का डिफरेंस होगा। दूसरा क्या दिया हुआ था कि अगर हम पहली संख्या में 150 से बढ़ाते हैं तो जो हमारी संख्या निकल के आ रही है वो संख्या दूसरी संख्या से 200 कम है, यानी पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का डिफरेंस क्या होगा, 150 और 200 यानी 350। 350 किसके बराबर होगा, पहली संख्या के 125% प्लस 300। यहां से हमारी पहली संख्या निकल के आ गई 40। अब देखिए पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच का जो डिफरेंस है 150 और 200 है, यानी 350, तो दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, 40 प्लस 350, यानी दूसरी संख्या हमारी निकल के आ गई 390। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा था कि उन दोनों संख्याओं का योग बताएं। पहली संख्या हमारी निकल के आई 40, दूसरी संख्या 390, हम इसे ऐड करेंगे क्या हो जाएगा, 430। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। देखिए क्वेश्चन नंबर 11 क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 11 दिया हुआ है, मोहन के पास कुछ सोने के सिक्के हैं जो कि अलग-अलग भार के हैं। वह 24 सबसे हल्का सिक्के जो कुल भार का 45% है राम को दे देता है। वह 13 सबसे भारी सिक्के जो कुल भार के 26% है श्याम को दे देता है और बाकी बचे सिक्के रमेश को दे देता है। तो रमेश को कुल कितने सिक्के मिले? देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या बोल रहा है कि कुछ सोने के सिक्के हैं, जो हमारा सोना का सिक्का है वो अपने आप में कितना होगा, 100%, यानी 100% भार के सोने के सिक्के हैं। अब क्या बोल रहा है हमसे क्वेश्चन में कि चौबीस परसेंट, चौबीस सबसे हल्के सिक्के जो कुल भार के 45% है, यानी कुल भार के 45% जो हमारा 45% है, 45% वो कितना, 24 सबसे हल्के सिक्के, यानी 24 जो है लो वेट का हमारा सिक्का है, लो वेट का जो सिक्का है 24, उसका percentage कितना है, 45%। दूसरा हमसे क्या बोल रहा है कि वह तेरह सबसे भारी सिक्के जो कुल भार का 26% है। दूसरा हमारा जो है वो कितना है, 26% है।
छब्बीस परसेंट है और सिक्का कितना है? तेरह। ये क्या है हमारा? हैवी वेट का है। तेरह सिक्का जो है हैवी वेट का है। अब हमारा जो पैंतालीस परसेंट निकल गया, छब्बीस परसेंट निकल गया, कुल हमारा कितना है? हंड्रेड परसेंट। तो हमारा जो बचा हुआ है, हम कितना परसेंट रमेश को दे रहे हैं? रमेश को जो हम दे रहे हैं, रमेश को हम दे रहे हैं हंड्रेड में से पैंतालीस निकल गया और छब्बीस निकल गया। पैंतालीस और छब्बीस को हम ऐड करेंगे कितना होगा? पैंतालीस और छब्बीस को ऐड करेंगे हमारा होगा सेवेंटी वन। हंड्रेड में से हम सेवेंटी वन निकालेंगे, हमारा बचेगा कितना? ट्वेंटी नाइन। यानी हम ट्वेंटी नाइन परसेंट जो है वो रमेश को दे रहे हैं। अब ट्वेंटी नाइन परसेंट में कितने भारी और कितने हल्के सिक्का आएगा? चलिए हम मानते हैं कि अगर रमेश को हम टोटल भारी सिक्का देना चाहें तो जो हमारा तेरह सिक्का है छब्बीस परसेंट के बराबर है, तो एक सिक्का का कितना परसेंट होगा? दो परसेंट। और ये जो हमारा है ये है ऑड नंबर है, इवन नहीं है, यानी दो परसेंट में एक सिक्का आ रहा है, तो उनतीस परसेंट में हम सिक्का तो तोड़ के नहीं देंगे, यानी हम टोटल इसे भारी सिक्का नहीं दे सकते हैं। अगर हम टोटल इसे हल्का सिक्का देना चाहें, टोटल इसे हल्का सिक्का देना चाहें तो जो हमारा है चौबीस, अगर हमारा पैंतालीस परसेंट है, पैंतालीस परसेंट है, पैंतालीस परसेंट में चौबीस सिक्का है, चौबीस सिक्का है। अगर हम इसे हम इसे अगर तीन से डिवाइड करते हैं, यानी पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट में कितना होगा? आठ लो सिक्का होगा, आठ लो सिक्का होगा। यानी इससे हम छोटा इसे नहीं तोड़ सकते हैं, नहीं तो ये सिक्का जो हमारा है पॉइंट में आ जाएगा। अगर हम इसे पंद्रह दूना तीस लेते हैं, तीस परसेंट, तीस परसेंट यानी सोलह सिक्का, सोलह लो वेट के सिक्का। और हमारा जो टोटल परसेंट है जो रमेश को हमें देना है वो कितना है? उनतीस परसेंट। तो हम तीस परसेंट नहीं ले सकते, यानी हम ये तो ले नहीं सकते, ये ले नहीं सकते, और टोटल भारी सिक्का हम इसे नहीं दे सकते, टोटल हल्का सिक्का भी नहीं दे पाएंगे, क्योंकि आठ सिक्का लेंगे तो हमारा पंद्रह परसेंट हो जाएगा और हम सिक्का तोड़ के पॉइंट में नहीं देंगे, तो हम पंद्रह परसेंट इस ये जो हमारा टोटल है रमेश को जो हम दे रहे हैं उनतीस परसेंट, हम इसे दो पार्ट में तोड़ सकते हैं, एक पंद्रह परसेंट में और एक चौदह परसेंट में। पंद्रह परसेंट और चौदह परसेंट। अगर हम पंद्रह परसेंट में हैवी सिक्का, लो वेट का जो सिक्का लेना चाहें, पंद्रह परसेंट में लो वेट का सिक्का लेना चाहें तो हमारा कितना सिक्का आएगा? पंद्रह परसेंट में आठ लो वेट का सिक्का आएगा। और जो हमारा हैवी सिक्का है, मतलब जो भारी सिक्का है, उस सिक्का का कितना, एक सिक्का का कितना परसेंट है? दो परसेंट, यानी छब्बीस परसेंट में तेरह सिक्का है, तो एक सिक्का का कितना परसेंट होगा? दो परसेंट। अब चौदह परसेंट में कितना सिक्का आएगा? चौदह परसेंट में आएगा सात सिक्का, सात जो होगा हैवी वेट का सिक्का आएगा। तो रमेश को टोटल कितना सिक्का मिल रहा है? आठ लो वेट का और सात हैवी, यानी टोटल जो है रमेश को कितना मिलेगा? रमेश को जो मिलेगा पंद्रह सिक्का, रमेश को कितना मिलेगा? पंद्रह सिक्का मिलेगा। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ था। क्वेश्चन में दिया हुआ था कि मोहन के पास कुछ सोने के सिक्के हैं जो कि अलग अलग भार के हैं। वह चौबीस सबसे हल्के सिक्के जो कि कुल भार का पैंतालीस परसेंट है राम को देता है, और वह तेरह सबसे भारी सिक्के जो कुल भार का छब्बीस परसेंट है श्याम को देता है, और बाकी बचे सिक्के रमेश को देता है। तो रमेश को कुल कितने सिक्के मिलेंगे? हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि कुछ सोने के सिक्के हैं, हम सोने के सिक्के का वेट का जो percentage मान लिए कि वो हमारा है हंड्रेड परसेंट। कोई चीज़ अपने आप में कितना होता है? Hundred percent. अब हमसे बोल रहा है कि अगर हम चौबीस जो लो वेट का सिक्का दे रहे हैं वो टोटल वेट का हमारा पैंतालीस परसेंट है, और तेरह जो हैवी वेट का जो सिक्का दे रहे हैं वो टोटल वेट का कितना है? छब्बीस परसेंट। यानी पैंतालीस परसेंट हम ये किसको दे दिए? पैंतालीस परसेंट जो है राम को दे दिए, और तेरह परसेंट जो है, तेरह सिक्का जो हैवी वेट का है छब्बीस परसेंट ये हम किसे दे दिए? श्याम को दे दिए। अब हमारा हंड्रेड में से पैंतालीस और छब्बीस निकल जाएगा, पैंतालीस और छब्बीस ऐड करेंगे कितना होगा? सेवेंटी वन परसेंट। हंड्रेड में से सेवेंटी वन परसेंट निकल जाएगा, बचेगा कितना? उनतीस परसेंट। ये उनतीस परसेंट हम रमेश को देंगे। अगर हम रमेश को कितना सिक्का देंगे, हमें सिक्का का संख्या निकालना है। अगर हम रमेश को टोटल हैवी वेट का सिक्का देना चाहें, टोटल हैवी वेट का सिक्का देना चाहें तो देखिए जो हमारा छब्बीस परसेंट में तेरह सिक्का है, यानी एक सिक्का का कितना परसेंट होगा? दो परसेंट होगा। और ये जो हमारा परसेंट है ये क्या है? एक ऑड नंबर है, यानी उनतीस परसेंट है। तो हम इसे टोटल हैवी वेट का सिक्का नहीं दे सकते क्योंकि सिक्का तो हम तोड़ के नहीं देंगे उसे। अगर हम टोटल उसे लो वेट का सिक्का देना चाहें, टोटल लो वेट का सिक्का देना चाहें, तो जो हमारा लो वेट का है पैंतालीस परसेंट में चौबीस सिक्का है, तो हम इसे तोड़ना चाहें तो पंद्रह परसेंट में अगर लेंगे तो हमारा कितना होगा? आठ सिक्का होगा। अगर हम इसे तीस परसेंट लेंगे तो सोलह, लेकिन हमारा तीस परसेंट तो नहीं है, उनतीस परसेंट है, यानी हम टोटल इसे लो वेट का सिक्का भी नहीं दे पाएंगे, इसे हैवी और लो मिला के देंगे। हम इसे अगर इस उनतीस परसेंट को दो पार्ट में अगर तोड़ लेते हैं, पंद्रह परसेंट और चौदह परसेंट, पंद्रह परसेंट में इसे लो वेट का कितना सिक्का जा रहा है? आठ सिक्का जा रहा है, और चौदह परसेंट लेंगे तो छब्बीस परसेंट में तेरह सिक्का आ रहा है, यानी एक सिक्के के दो परसेंट, तो चौदह परसेंट में कितना सिक्का आएगा? सात हैवी वेट का। तो रमेश को कुल कितने सिक्के मिलेंगे? आठ और सात, पंद्रह सिक्के। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिया हुआ है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, हारने वाले उम्मीदवार ने इकतालीस प्रतिशत वोट प्राप्त किए और वो पचपन सौ अस्सी वोट से हार गया, तो कुल वोट की संख्या ज्ञात करें। जो हारने वाले उम्मीदवार है, हारने वाले उम्मीदवार को कितना वोट मिल रहा है? हारने वाले को जो मिल रहा है वो हमारा इकतालीस परसेंट मिल रहा है।
इकतालीस परसेंट मिल रहा है। तो जीतने वाले को कितना परसेंट मिलेगा? हारने वाले को इकतालीस परसेंट मिल रहा है, तो जीतने वाले को कितना मिलेगा? फिफ्टी नाइन परसेंट। जीतने वाले को कितना मिलेगा? Fifty nine percent. हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हारने वाले को इकतालीस परसेंट वोट मिल रहा है, तो जीतने वाले को कितना मिलेगा? Fifty nine percent. इन दोनों का डिफरेंस कितना है? इन दोनों का जो हमारा डिफरेंस है वो है अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट। यानी ये जो हारने वाला है जीतने वाला इसे कितने कितने परसेंट वोट से हरा रहा है? अट्ठारह परसेंट से। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि वो पचपन सौ अस्सी वोट से हरा रहा है, पचपन सौ अस्सी वोट से हरा रहा है, यानी अट्ठारह का जो वैल्यू दिया हुआ है वो पचपन सौ अस्सी दिया हुआ है। तो यहाँ से एक परसेंट के वैल्यू कितना आएगा? हम अट्ठारह से इसे काटेंगे, अठारह तीन चौवन, हाथ में एक, अट्ठारह एकम अट्ठारह जीरो। हमारा एक परसेंट का वैल्यू कितना आया? एक परसेंट का वैल्यू आया तीन सौ दस। अब हमें क्या चाहिए? हंड्रेड परसेंट की वैल्यू चाहिए, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कुल वोट की संख्या कितनी थी, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू चाहिए। हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा? इकतीस हजार। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा क्या दिया हुआ है कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, हारने वाले उम्मीदवार ने इकतालीस प्रतिशत वोट प्राप्त किए और वो पचपन सौ अस्सी वोट से हार गया, तो कुल वोट की संख्या कितनी थी? देखिए कुल वोट जो होगी हमारी हंड्रेड परसेंट होगी, हारने वाले को इकतालीस परसेंट मिल रहा है तो जीतने वाले को कितना मिलेगा? हंड्रेड में से इकतालीस माइनस करेंगे यानी फिफ्टी नाइन परसेंट। अब क्या हारने वाले को जीतने वाले कितने वोट से हरा रहा है? यहाँ से इकतालीस में से फिफ्टी नाइन में से इकतालीस को माइनस करेंगे कितना होगा? अट्ठारह परसेंट वोट से हरा रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पचपन सौ अस्सी वोट से हरा रहा है, अट्ठारह परसेंट की जो वैल्यू है पचपन सौ अस्सी है, तो एक परसेंट की कितनी वैल्यू हो जाएगी? तीन सौ दस। तो सौ परसेंट यानी कुल वोट की संख्या में निकालना था, यानी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? इकतीस हजार वोट। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या दिया हुआ है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक, एक उम्मीदवार ने कुल वैध, वैध वोट का पचपन प्रतिशत वोट प्राप्त किया और बीस प्रतिशत वोट जो है अवैध है, अवैध हो गए। यदि कुल वोट पचपन सौ है तो दूसरे उम्मीदवार को कितने वोट मिलेगा? हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि कुल जो वोट है वो पचपन सौ है, इस वोट में से बीस प्रतिशत वोट जो है अवैध हो गया और जो वैध वोट है, वैध वोट में से जो एक उम्मीदवार है उसको पचपन प्रतिशत वोट मिल रहा है, तो दूसरे उम्मीदवार को कितना वोट मिलेगा? पैंतालीस प्रतिशत मिलेगा, क्योंकि जो वैध वोट है वो अपने आप में कितना हो गया? हंड्रेड परसेंट हो गया। उस हंड्रेड परसेंट का पचपन प्रतिशत वोट एक उम्मीदवार को मिल रहा है तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिलेगा? पैंतालीस प्रतिशत। हमें क्या निकालना है, दूसरे उम्मीदवार को कितने वोट मिलेगा। देखिए हमारा क्या दिया हुआ है कि पचपन सौ जो है हमारा कुल वोट है, इस वोट का बीस प्रतिशत जो है अवैध है, तो कितना अस्सी प्रतिशत हमारा क्या है, वैध है। और एक उम्मीदवार को इस वोट का जो है पचपन प्रतिशत मिल रहा है, तो दूसरे उम्मीदवार का हमें निकालना है, दूसरे उम्मीदवार को कितना मिलेगा, पैंतालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत। हम इसे काटना चाहेंगे, ये दो जीरो से हमारा दो जीरो कट जाएगा, ये कटेगा बीस चौका अस्सी, बीस पच्चीस सौ, इसे हम काटना चाहें ये कटेगा नौ बार में, नौ बार में। अब हमारा क्या बचा यहाँ, पचपन गुने चार गुने नौ, हम पचपन में चार से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ बीस, पचपन में चार से गुना करेंगे ये कितना होगा दो सौ बीस गुने नौ, ये हो जाएगा जीरो, अट्ठारह के आठ, अट्ठारह के आठ, हाथ में एक, अट्ठारह एक उन्नीस, यानी दूसरे उम्मीदवार को, दूसरे उम्मीदवार को कितना वोट मिलेगा, उन्नीस सौ अस्सी। एक बार फिर से क्वेश्चन में देखेंगे, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल वैध वोट का पचपन प्रतिशत वोट प्राप्त किए और बीस प्रतिशत वोट अवैध हो गए। यदि कुल वोट पचपन सौ है तो दूसरे उम्मीदवार को कितने वोट मिलेंगे। हमें दिया हुआ है कुल वोट का जो संख्या दिया हुआ है, हमें ये दिया हुआ है कि बीस प्रतिशत वोट जो है वो अवैध हो गए, यानी बीस प्रतिशत अगर पचपन सौ का बीस प्रतिशत अवैध हो गया तो पचपन सौ का अस्सी प्रतिशत क्या होगा, वैध होगा। उस पचपन सौ का अस्सी प्रतिशत जो है, अस्सी प्रतिशत का पचपन प्रतिशत एक उम्मीदवार को मिल रहा है, यानी दूसरे उम्मीदवार को कितना मिलेगा, उसका पैंतालीस प्रतिशत। हमने वही लिखा कि टोटल वोट जो हमारा है पचपन सौ है, उसका जो है बीस प्रतिशत अवैध हो रहा है, यानी अस्सी प्रतिशत वैध है। इस, इस वोट का यानी पचपन सौ का अस्सी प्रतिशत का जो है पैंतालीस प्रतिशत दूसरे उम्मीदवार को मिल रहा है, यानी दूसरे उम्मीदवार का पैंतालीस प्रतिशत हम लेंगे। इसे सॉल्व करेंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, उन्नीस सौ अस्सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया हुआ है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, चुनाव में आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपना मत नहीं डाला, जीतने वाले उम्मीदवार ने कुल वोट का अड़तालीस प्रतिशत लेकर दूसरे उम्मीदवार को ग्यारह सौ वोट से हरा दिया। तो बताएं कि कुल वोट की संख्या कितनी थी। जो हमारी कुल वोट होगी, कुल वोट क्या होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, हंड्रेड परसेंट। अब हमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपना वोट नहीं डाला, यानी आठ परसेंट ने अपना वोट नहीं डाला तो बानवे परसेंट ने अपना वोट डाला होगा, बानवे परसेंट ने वोट डाला होगा। इस बानवे परसेंट में क्या है, जीतने वाला भी है और हारने वाला भी है। अब हमसे क्या बोल रहा है कि जीतने वाले उम्मीदवार को कुल वोट का यानी इस हंड्रेड परसेंट का अड़तालीस परसेंट लेकर आता है, हंड्रेड परसेंट का अड़तालीस परसेंट, यानी यहाँ जो है जीत जीत और हार। जीतने वाला कुल वोट का जो है, जीतने वाला जो हमारा है कुल वोट का कितना ला रहा है, अड़तालीस परसेंट ला रहा है, अड़तालीस परसेंट लेकर आ रहा है, कुल वोट का अड़तालीस परसेंट लेकर आ रहा है। यानी बानवे में से अड़तालीस परसेंट अगर निकल जाएगा तो हमारा क्या बचेगा, बानवे में से अड़तालीस निकाल देंगे तो हमारा बचेगा चौवालीस परसेंट, चौवालीस परसेंट। यानी जीतने वाले को अड़तालीस परसेंट मिल रहा है और हारने वाले को चौवालीस परसेंट मिल रहा है। जीतने वाले हारने वाले को कितने परसेंट से हरा रहा है, जीतने वाले हारने वाले से, जीतने वाले हारने वाले को चार परसेंट वोट से हरा रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वह ग्यारह से वोट से हराता है, यानी हमें चार परसेंट की, चार परसेंट की जो वैल्यू दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, ग्यारह सौ। चार परसेंट की वैल्यू दिया हुआ है ग्यारह सौ। हमसे क्या पूछ रहा है, कुल वोट की संख्या, यानी हमसे पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट का, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, यानी इस साइड हम चार में पच्चीस से गुना करेंगे कितना हो जाएगा हंड्रेड, तो हम ग्यारह सौ में, ग्यारह सौ में पच्चीस से गुना करेंगे, ये हमारा हो जाएगा जीरो जीरो पच्चीस के पाँच दो पच्चीस दो सत्ताईस, हमारा कितना हो गया सत्ताईस हजार पाँच सौ। कुल वोट का संख्या हमारा क्या निकल के आया सत्ताईस हजार पाँच सौ। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन में, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, चुनाव में आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपना वोट नहीं डाला, जीतने वाले उम्मीदवार ने कुल वोट का अड़तालीस प्रतिशत लेकर दूसरे उम्मीदवार को ग्यारह सौ वोट से हरा दिया, तो बताएं कि कुल वोट की संख्या कितनी थी। कुल वोट जो होगी वो अपने आप में क्या होगी हंड्रेड परसेंट। हमसे क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि आठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपना मत नहीं डाला, बानवे परसेंट ने अपना मत डाला। आठ परसेंट नहीं डालेंगे तो बानवे प्रतिशत लोग जो अपना है मत डालेंगे। अब इस बानवे परसेंट में जीतने वाला भी है और हारने वाला भी है। हमसे दूसरा क्या बोला जा रहा है कि जीतने वाले उम्मीदवार कुल वोट का यानी इस हंड्रेड परसेंट का अड़तालीस परसेंट लेकर आ रहे हैं। हंड्रेड का अड़तालीस परसेंट कितना होगा, अड़तालीस हो जाएगा। और इस बानवे में से बानवे में क्या है, जीतने वाला भी है और हारने वाला भी है। इस बानवे में से अड़तालीस परसेंट तो जीतने वाला ले लिया, हारने वाले को कितना परसेंट मिलेगा, चौवालीस परसेंट। यहाँ डिफरेंस कितना है जीतने और हारने के बीच, चार परसेंट का। लेकिन हमें क्वेश्चन में दे रहा है कि जीतने वाले हारने वाले को ग्यारह सौ वोट से हरा रहे हैं, यानी इस चार परसेंट का जो वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है ग्यारह सौ दिया हुआ है, तो हम हंड्रेड परसेंट का निकाल सकते हैं। हमें कुल वोट की संख्या पूछ रहे हैं, यानी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू इस साइड हम पच्चीस से गुना किए तो इस साइड भी हम पच्चीस से गुना करेंगे, हमारा टोटल वोट की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, सत्ताईस हजार पाँच सौ। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
देखिए क्वेश्चन नंबर 15 क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 15 दिया हुआ है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, 75% लोग ने अपना वोट दिया, इसमें से 2% वोट अवैध हो गए। एक उम्मीदवार को नौ नौ हज़ार दो सौ इकसठ वोट मिले, जो कुल वैध वोट का 75% था। तो उस चुनाव में कुल वोटर कितने थे? हमने मान लिया कुल वोटर की जो संख्या थी हमारी एक्स थी। कुल वोटर की संख्या क्या थी? एक्स थी। एक्स कुल वोटर की संख्या हो गई। अब इसमें से 75% लोग अपना वोट डाल रहे हैं, यानी इसका 75% लोग जो है अपना वोट डाल रहे हैं, इतना लोग वोट डाल रहे हैं। अब क्या इस 75% वोट में से 2% वोट जो है अवैध हो गया, यानी वैध वोट कितना हुआ? 98%। वैध वोट कितना हुआ? 98%, 98%। और दूसरा क्या दिया हुआ है कि एक उम्मीदवार को नौ नौ हजार दो सौ इकसठ वोट मिले, जो कुल वैध वोट का 75% था, यानी इस वैध वोट का पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट हमारा कितना दिया हुआ है? नौ हजार दो सौ इकसठ। इस वैध वोट का 75% कितना दिया हुआ है? नौ हजार दो सौ इकसठ। यहां से हमारा x की वैल्यू निकल के आ जाएगा। हम इसे काटेंगे, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिहाई पचहत्तर। हम इसे दो से काटेंगे, ये दो से काटेंगे कितने बार में जाएगा? दो बार में। इसे दो से काटेंगे ये कितने बार में जाएगा? उनचास बार में, उनचास बार में। अब x equal to क्या निकल के आया हमारा? X निकल के आया। हम इस दो और सौ और चार को ऊपर ले जाएंगे, यानी नौ हज़ार दो सौ इकसठ गुने हम इस टू को और फोर को गुना करेंगे कितना हो जाएगा? एट इंटू हंड्रेड बट्टा ये हो जाएगा तीन त्रिक नौ गुने ये कितना हो जाएगा? उनचास, उनचास। अब हम इसे नौ से भाग देंगे, इसे नौ से भाग देंगे, हमारा कितने बार में जाएगा? नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, फिर दो लेंगे नहीं कटेगा यानी जीरो जाएगा, जीरो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, हाथ में कितना आएगा? आठ, फिर एक आएगा नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी। ये कितना आ गया हमारा? ये जो हमारा है x का वैल्यू आ गया x equal to एक हज़ार उनतीस गुने आठ गुने हंड्रेड बट्टा उनचास। हम इसे हम इसे अगर सात से काटना चाहें, सात से काटना चाहें तो ये कितने बार में जाएगा, सात सत्ते उनचास। ये सात से काटना चाहें, सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, सात सत्ते उनचास। फिर इसे हम सात से काटना चाहें, ये कितने बार में जाएगा, टू वन, यानी ये एक हज़ार उनतीस उनचास से कितने बार में जा रहा है, इक्कीस बार में। हमारे यहाँ एक्स क्या निकल के आया, इक्कीस गुने आठ गुने हंड्रेड। हम इसे गुना करेंगे हो जाएगा आठ सोलह डबल जीरो, यानी सोलह हज़ार आठ सौ। हमारा कुल वोट का संख्या कितना निकल के आया, सोलह हज़ार आठ सौ। एक बार फिर से देखेंगे क्वेश्चन। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, पचहत्तर प्रतिशत लोग ने अपना वोट दिया, इसमें से दो प्रतिशत वोट अवैध हो गए। एक उम्मीदवार को नौ हज़ार दो सौ इकसठ वोट मिले, जो कुल वैध वोट का पचहत्तर प्रतिशत था। उस चुनाव में कुल कितने वोटर थे? हमने मान लिया कुल वोटर की संख्या जो है एक्स है। अब इस कुल वोटर में से पचहत्तर प्रतिशत लोग वोट डाल रहे हैं, पचहत्तर प्रतिशत लोग वोट डाल, वोट डाल रहे हैं, और जो लोग वोट डाल रहे हैं उसमें से दो प्रतिशत अवैध हो जा रहा है, यानी अट्ठानवे परसेंट क्या है, वैध है। यानी इस पचहत्तर प्रतिशत वोट का अट्ठानवे परसेंट वोट जो है अवैध है। अब दूसरा क्या दिया हुआ था, एक उम्मीदवार को नौ हज़ार दो सौ इकसठ वोट मिले, जो कुल कुल वैध वोट का पचहत्तर प्रतिशत था, यानी इसका पचहत्तर प्रतिशत हमें क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, नौ हज़ार दो सौ इकसठ। यहाँ से हमारा एक्स का वैल्यू क्या निकल के आया, सोलह हज़ार आठ सौ। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या दिया हुआ है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, दस प्रतिशत लोगों ने अपना वोट नहीं दिया, साठ वोट अवैध हो गए। पहले उम्मीदवार को कुल वोट का सैंतालीस प्रतिशत वोट मिले और उसने दूसरे उम्मीदवार को तीन सौ आठ वोट से हरा दिया, तो कुल वोट, कुल वोटर कितने थे, यानी कुल वोटर की हमें संख्या निकालना है। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दस प्रतिशत लोग ने अपना वोट नहीं डाला, यानी हंड्रेड परसेंट लोग हो गए, इसमें से दस परसेंट लोग ने अपना वोट नहीं दिया, नब्बे परसेंट ने नब्बे परसेंट ने अपना वोट दिया। इस नब्बे परसेंट में नब्बे परसेंट में हमारा क्या होगा, जीत होगा, हार होगा, और साठ अवैध जो वोट है, यानी साठ अवैध। इस नब्बे परसेंट में क्या है, जीत है, हार है और साठ अवैध वोट है। हमें दूसरा क्या दिया हुआ है, कि पहले उम्मीदवार को कुल वोट का यानी इस हंड्रेड का सैंतालीस परसेंट वोट मिला, यानी दूसरे को कितना मिल रहा है, पहले को कितना मिल रहा है, सैंतालीस परसेंट। अगर हम ये जो साठ वोट अवैध है इस वोट को भी हम अगर वैध कर दें और इस वोट को हम अगर हारने वाले को दे दें तो हारने वाला जो है जीतने वाला तीन सौ आठ वोट से हरा रहा है। अगर हम साठ वोट और हारने वाले को दे दें तो कितने वोट से वो हारेगा? अगर हम साठ वोट, साठ वोट जो अवैध है वो हम हारने वाले को दे दें तो अब वो कितने वोट से हारेगा? वो अब हारेगा तीन सौ आठ में से हम साठ माइनस करेंगे, यानी ये कितना हमारा निकल के आएगा दो सौ अड़तालीस। अगर हम साठ अवैध वोट हारने वाले को दे दें तो वो दो सौ अड़तालीस वोट से हारेगा। यानी अब हम अगर साठ वोट अवैध जो था वो हटा दिए तो यहाँ हमारा क्या बचा, जीत और हार बचा। अब एक उम्मीदवार को अगर सैंतालीस परसेंट मिल गया तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिलेगा? ये टोटल नब्बे है, नब्बे में से अगर हमारा सैंतालीस निकल गया तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला, ये मिला तिरालीस परसेंट। सैंतालीस और तिरालीस को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। यानी एक को सैंतालीस परसेंट मिला, दूसरे को तिरालीस परसेंट मिला। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है हमारा वो कितना है, फोर परसेंट है, फोर परसेंट है। अब इस फोर परसेंट का जो वैल्यू हमारा है वो कितना है, फोर परसेंट का जो वैल्यू है फोर परसेंट, फोर परसेंट किसके बराबर है, फोर परसेंट जो है दो सौ अड़तालीस के बराबर है। फोर परसेंट किसके बराबर है, दो सौ अड़तालीस के बराबर है। हमें निकालना था कुल वोटर का संख्या, यानी हंड्रेड परसेंट, हमें हंड्रेड परसेंट निकालना था, हंड्रेड परसेंट यानी इस साइड हम पच्चीस से गुना कर रहे हैं तो दो सौ अड़तालीस में भी हम पच्चीस से गुना करेंगे, पच्चीस से गुना करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, पच्चीस आठे दो सौ का जीरो, हाथ में बीस, पच्चीस चौका सौ, सौ में बीस जोड़ेंगे एक सौ बीस का जीरो, हाथ में बारह, पच्चीस दूनी पचास, पचास में अगर हम बारह ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, बासठ। कुल, कुल वोट का संख्या कितना निकल के आया, छह हजार दो सौ। एक बार फिर से क्वेश्चन देखेंगे। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, दस प्रतिशत लोगों ने अपना वोट नहीं दिया, साठ प्रतिशत वोट अवैध हो गए। पहले उम्मीदवार को कुल वोट का सैंतालीस परसेंट, पहले उम्मीदवार को जो है कुल वोट का सैंतालीस परसेंट मिला और उसने दूसरे उम्मीदवार को तीन सौ आठ वोट से हरा दिया। यानी हमें क्वेश्चन में दिया होता है कि हंड्रेड परसेंट वोटर हैं, उसमें से दस परसेंट ने अपना वोट नहीं डाला, दस परसेंट ने अपना वोट नहीं डाला, नब्बे परसेंट जो है दस परसेंट ने अपना वोट नहीं डाला, नब्बे परसेंट अपना वोट डाल रहे हैं।
इस 90 परसेंट में जीत है, हार है और 60 जो हमारा अवैध वोट है वो भी है। बाकी तो हमारा परसेंट में है और ये जो अवैध वोट है ये हमें संख्या में दिया हुआ है। इस अवैध वोट को अगर हम हटा दें तो यहाँ जो 90 परसेंट है, हमें जीतने वाले को तो पता है कि सैंतालीस परसेंट मिला है, कुल का सैंतालीस परसेंट, यानी ये जो बाकी है तिरालीस परसेंट, इस तिरालीस परसेंट में हार है और साठ अवैध है। अगर हम इस साठ अवैध वोट को हारने वाले को दे दें तो पहले वो जो हारने वाला था वो 308 वोट से हार रहा था, अगर उसे 60 वोट और मिल जाए तो वो कितने वोट से हारेगा, 248 वोट से। यानी हम हारने वाले को 60 वोट दे दिए, जो अवैध वोट हमारा था वो हारने वाले को दे दिए, तो हारने वाला कितने परसेंट वोट से अब हारेगा, जीतने वाले को सैंतालीस परसेंट, हारने वाले को तिरालीस परसेंट मिल रहा है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हुआ, फोर परसेंट, यानी फोर परसेंट जो हमारा है वो कितना है, दो सौ अड़तालीस है, तो हंड्रेड परसेंट कितना निकल के आया, छः हजार दो सौ। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए बाय बाय।